एवरीवन, आज हम Home Science के 12th class के जितने भी क्वेश्चंस करे थे उनको ही आगे कंटिन्यू करेंगे जो आपके एग्जाम में आपको देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, तो आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ऊनी वस्त्र के स्थल उपचार क्या है? स्थल उपचार के लिए आप उपयोग में लाने वाली किन्हीं दो अवशेषकों के नाम लिखिए। ठीक है, स्थल उपचार मतलब होता है कि ऊनी वस्त्रों का रख रखाव या ऊनी वस्त्रों की देखभाल आप कैसे करेंगे उसके बारे में बताइए और कुछ विधियां बताइए जिस तरह से आप ऊनी वस्त्रों की देखभाल करते हैं। ये जो ऊनी वस्त्रों वाला कॉन्सेप्ट है ये तो आप अपनी डेली लाइफ में रोज़ देखते हो कि अब आपके जो पेरेंट्स हैं, आपकी जो मदर है, वो किस तरह से जब गर्मियाँ आने लगती है तो ठ-, गर्मियाँ आने लग जाती हैं तब ठंड के कपड़े वो किस तरह से रखती हैं। ठीक है, तो देखिए ऊनी वस्त्रों के स्थल उपचार का मतलब है ऊनी वस्त्रों का रख रखाव, कि ऊनी वस्त्र जो है वो किस तरह से रखे जाते हैं, किस तरह से उनको, अ, चीज़ों को मैनेज किया जाता है। <clears throat> उपचार कैसे करेंगे? ऊनी वस्त्र को रखने, अ, ऊनी वस्त्र को रखने करने के लिए उससे पहले क्या करेंगे, हम ड्राई क्लीन करेंगे। जब भी ऊनी वस्त्र हम रखने वाले हैं, उसको पैक करने वाले हैं, तो पहले उसको ड्राई क्लीन कर लेंगे। ऊनी वस्त्र को रखने से पहले उन्हें धूप लगा देंगे। ऊनी वस्त्र को ऐसी जगह या अलमारी में रखेंगे जहां पर कीड़े ना लगे। ठीक है, ऐसी जगह पर रखेंगे जहां पर सीलन ना हो या कीड़े ना लगे और कपड़ा जो है हमारा वो सुरक्षित और अच्छा रह सके। स्थल उपचार के लिए उपयोग में लाए जाने वाले दो अवशेषक कौन से हैं, मतलब कौन सी ऐसी चीजें हैं जो हम ऊनी वस्त्र को सेफ रखने के लिए यूज करते हैं। तो पहला है हमारा मॉथ बॉल्स और सेकंड है हमारा फिनाइल की गोलियां। ठीक है, ये तो आप सभी ने सुना होगा फिनाइल की गोली का नाम तो, कि जब हम, अ, कपड़े जब दोबारा पैक करते हैं, जब रख देते हैं ठंड के, तो उनमें ये गोलियों का यूज़ करते हैं ताकि हमारे कपड़े, अ, खराब ना हो। सूती, अ, सफ़ेद सूती शर्ट से आप लिपस्टिक का दाग कैसे हटा सकते हैं? ठीक है, सफ़ेद शर्ट है आपकी सूती जिस पे लिपस्टिक का दाग लग गया, पता नहीं वो कैसे लगा लिपस्टिक का दाग, लेकिन आपको वो दाग हटाना है तो कैसे हटाएंगे? धब्बे को मिथाइलेट स्पिरिट मिट्टी के तेल में डालें और रगड़ें और फिर साबुन से धो लें। ठीक है, अगर आपने ये करा और आपकी शर्ट पे अगर कुछ दाग लगा है लिपस्टिक का, वाइट शर्ट पे और सूती है, तो इस ऐसे करेंगे तो वो जो दाग है आपका वो हट जाएगा। नेक्स्ट है, यदि आप बनी बनाई शर्ट चुन रहे हैं तो उसमें से किन चार कारीगरी संबंधित बातों का ध्यान देंगे। ठीक है, ये हम पहले भी क्वेश्चन कर चुके हैं कि अगर आप कोई भी ऐसा कपड़ा, सिर्फ शर्ट ही नहीं, कोई भी ऐसी चीज़ जो आप रेडीमेड खरीद के ला रहे हैं, बनी बनाई खरीद के ला रहे हैं, तो उसको खरीदते समय आप कौन सी ऐसी चीज़ें हैं, कौन सी ऐसी बातें हैं जिनका आप ध्यान रखेंगे। तो ये जो भी क्वेश्चन है इसको आप जनरली अपनी लाइफ से, लाइफ से, लाइफ से रिलेट करके लिख सकते हैं कि अगर जब आप कपड़े खरीदते हो तो किन चीज़ों का ध्यान रखेंगे कि उस पर सिलाई हो रखी हो, दोहरी सिलाई हो, कहीं से फटा ना हो, कोनों पे अच्छे से सिलाई हो रखी हो, तो ये चीज़ें आप ध्यान रखेंगे। तो आइए देखते हैं इसमें क्या लिखा है।
शर्ट खरीदते समय सबसे पहले शर्ट को उलट कर देखें कि उसकी सिलाई की जांच करेंगे, ठीक है। शर्ट को उल्टा करके देखेंगे कि उसकी सिलाई अच्छे से हुई है या नहीं हुई है। सिलाई हमेशा दोहरी होनी चाहिए, यह जांच कर ले, डबल सिलाई होनी चाहिए, दो बार उसमें सिलाई की होनी चाहिए। शर्ट के कॉलर के किनारे सफाई से सिले होने चाहिए, ठीक है। जो कॉलर होता है उसका, वो सफाई से उसकी जो कारीगरी है वो हुई होनी चाहिए। शर्ट के बटन व बटन व कांच सफाई से और मजबूती से ढके होने चाहिए, ठीक है। बटन भी चेक कर ले कि क्या होता है, बटन को सिर्फ वो एक बार सिलाई सिलते हैं और वो एक दो बार पहनने में ही टूट जाते हैं, तो आपको देखना है बटन को पूरा चेक करना है, उसे हिला के कि वो सही से लगे हैं या नहीं लगे। शर्ट की कफ की सिलाई मजबूत है और सफाई से होनी चाहिए, ठीक है। जो कफ होते हैं उसके, उसकी जो सिलाई है वो अच्छे से हुई है या नहीं हुई है, ये चीज़ें आप ध्यान रखेंगे जब भी आप खरीदने जाएंगे किसी भी चीज़ को। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मछली व मांस खरीदते समय आप किन बातों का ध्यान देंगे, ठीक है। जब आप मछली या मांस नॉनवेज चीज़ें खरीद रहे हैं तो कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनको, जिनका आप ध्यान देंगे जब आप ये चीज़ें खरीदने जा रहे हैं। तो क्या है, मीट का रंग चेक करेंगे कि आप जो सब्जी खरीद रहे हैं मीट, उसका रंग कैसा है, वो कैसे रंग का है। पहले हम उसका कलर चेक करेंगे, क्योंकि सबसे पहले जब हम वो मीट दिखाएगा तो हमें उसका रंग ही दिखेगा सबसे पहले, है ना। तो हम उसका पहले रंग चेक करेंगे कि वो कैसा है। मांस के रंग से उसकी ताजगी का पता चलता है। मुर्गी का मीट सफ़ेद या हल्के गुलाबी रंग का होता है, ठीक है, सफ़ेद या हल्के गुलाबी रंग का होता है ब्लड की वजह से। मांस पर हरे रंग के धब्बे धब्बे नहीं होने चाहिए और ना ही ब्लड के थक्के होने चाहिए, ठीक है। जब भी आप चिकन या कोई भी चीज़ लेने जा रहे हैं तो उस पर हरे रंग का धब्बा नहीं होना चाहिए। अगर हरा है तो मतलब उसमें कोई प्रॉब्लम है, वो ख़राब है, ठीक है। और जो खून के थक्के होते हैं ना कहीं कहीं पे बने होते हैं उसके पीसीज में, तो वो भी नहीं होने चाहिए। तो आप अगर वैसा कुछ है तो आप वो चीज़ मत लीजिए क्योंकि वो ख़राब है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है हमारा उसकी खुशबू। उसको खुशबू को उसको सूंघ कर देखेंगे कि वो कैसा है। मुर्गे के मांस में कुछ खास तरह की खुशबू नहीं होती, कभी-कभी उसमें से अजीब तरह की सुगंध आती है, लेकिन रेड मीट में एक खास तौर की सुगंध होती है। आपको बता दें कि ताज़े मीट में कभी किस तरह की तीक्ष्ण खुशबू नहीं होती, ठीक है। जब भी आप मीट खरीदने जा रहे हैं तो उसको सूंघ के देखिए, अगर उसमें कोई भी खुशबू नहीं होगी, वो स्मेल लेस होगा, तो मतलब वो अच्छा है, ठीक है। अगर उसमें कोई खुशबू आ रही है, कुछ अजीब तरीका आपको फील हो रहा है, तो मत लीजिए, वो चीज़ खराब है मतलब। नेक्स्ट है टेक्सचर चेक करेंगे, उसका टेक्सचर देखेंगे कि वो कैसा है। क्या है इसमें, पोल्ट्री मीट में मसल्स फाइबर साफ-साफ दिखाई देने चाहिए और जब आप मीट को छुएं तब वह चिपचिपा नहीं होना चाहिए और ना ही उसमें से पानी निकलना चाहिए। अब उसे काट, अब उसे काटा जाए तो रेड मीट की चर्बी का रंग पीला नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब जब रेड मीट ले रहे हैं तो जब उसे काटते हैं और उसकी चर्बी निकलती है तो उसका रंग पीला नहीं होना चाहिए। अगर इस तरह का मीट है तो आप यह समझ लें कि वह ताज़ा नहीं, ताज़ा है, ठीक है। अगर ऐसी प्रक्रिया होती है, अगर ये चीज़ें जो हमने बताई ये नहीं होनी चाहिए, ये चीज़ें नहीं होती, तो वो मीट जो हम ले रहे हैं वो ताज़ा है, वो अच्छा है, तो हमें ले लेना चाहिए।
नेक्स्ट हमारा पॉइंट है स्किन लेस मीट से। ध्यान रखिए मीट लेते समय उसकी स्किन को निकलवा लेना चाहिए, निकलवा दे, क्योंकि स्किन में बहुत ज़्यादा कैलोरी होती है, ठीक है। जो स्किन होती है, आपने देखा होगा मीट, मीट जब बनता है, जो मीट होता है उसकी वो स्किन पूरी हटा देता है, है ना, मुर्गे की, तो उसके स्किन को पूरा हटा देना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर, अगर, अगर हम वो स्किन भी खाते हैं तो क्या होता है, उसमें बहुत ज़्यादा कैलोरी होती है, जिससे आपका हृदय संबंधी दिक्कत हो सकती है, ठीक है, जिससे आपको हार्ट, हार्ट प्रॉब्लम्स कोई भी जो है वो हो सकती है। तो इसलिए आप वो चीज़ें ना खाएं जो गलत हैं। नेक्स्ट है खाद्य रक्षा पैमाना सुनिश्चित करें। याद रखें कि आप जहां से भी मीट ले रहे हैं आप चेक कर लें कि वह दुकानदार फूड, फूड सेफ्टी एवं अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी एफ एस एस ए आई से प्रमाणित हो, जिससे कि खाद्य सुरक्षा के सारे पैमाने आपको मिले। मतलब कि जब भी आप कोई चीज़ खरीद रहे हैं, जब आप वो खरीद रहे हैं तो आप एक बार चेक कर लें कि उसके ऊपर जो ये साइन है, ये हो, जो निशान होते हैं, आपको पता है मानक चिन्ह होते हैं उपभोक्ता की सुरक्षा के लिए, तो आप ये चेक कर लें कि F S, F S S A I का उस पर चिन्ह है या नहीं है, ठीक है, जब आप मुर्गा चिकन वगैरह खरीदने जा रहे हैं तो पैक्ड। नेक्स्ट पॉइंट है आपका कुपोषण के क्या कारण हो सकते हैं। अब कुपोषण जो है वो किन कारणों से होता है, तो सबसे पहले आपको ये जानना पड़ेगा कि कुपोषण होता क्या है, तभी तो आप बता पाएंगे कि कारण क्या होते हैं कुपोषण होने के। तो जैसे कि वर्ड में इसका मतलब छुपा है, कुपोषण मतलब गलत पोषण या फिर कम पोषण, ऐसी कोई भी, अ, चीज़ या कोई भी ऐसी प्रॉब्लम जिसकी वजह से कोई भी व्यक्ति संतुलित मात्रा में अपना भोजन ग्रहण नहीं कर पाता, तो क्या होता है, वो कुपोषण का शिकार हो जाता है। इसमें कई तरह की अलग-अलग कैटेगरीज होती है कि अधिक खाने से हो गया, कम खाने से हो गया, मोटापा हो गया, पतलापन हो गया, बुद्धि काम नहीं कर रही, मस्तिष्क में कोई प्रॉब्लम है, तो ये चीज़ें क्या हैं, ये कुपोषण के कारण हो जाती है, गलत पोषण खाने से, ठीक है, किसी में ज़्यादा, किसी चीज़ की ज़्यादा मात्रा लेने से या किसी, किसी चीज़ के शरीर में कम मात्रा की होने की वजह से। तो क्या है, पोषण की कमी और बीमारियां कुपोषण के सबसे प्रमुख कारण है। प्रमुख कारण क्या है, अगर हम किसी भी पोषण को नहीं लेते तो, और अगर हमें कोई बीमारी होती है तो, ये दो मेजर प्रॉब्लम है कुपोषण होने की। अशिक्षा और गरीबी के चलते भारतीयों के भोजन में आवश्यक पोषक तत्व की कमी होती है, जिसके कारण कई प्रकार के रोग जैसे एनीमिया, घेंघा और बच्चों की हड्डियां कमजोर हो जाती हैं। ठीक है, क्या होता है, हम पढ़े लिखे नहीं हैं इसलिए हम नहीं, हमें नहीं पता कि हमें कौन सी चीज़ खानी है, किसमें ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन है, कैल्शियम है, ठीक है, क्योंकि पढ़े लिखे नहीं होते और गरीबी होती है कि गरीब है वो अफोर्ड नहीं कर पाते वो चीज़ें, है ना। तो हमें ध्यान रखना, जैसे मैं आपको एग्जाम्पल देती हूँ कि जब मैंने पढ़ा Home Science तो क्या था उसमें कि ये ब-, उसमें ये पढ़-, पढ़ा था मैंने कि जब आप आटा को छानते हैं, जब आटा गूंदने के लिए उसे छानते हैं तो उसमें विटामिन ट्वेल्व होता है, ठीक है, तो वो क्या होता है, विटामिन बी ट्वेल्व, तो वो हमारे लिए कैल्शियम पै-, उत्पन्न करता है जो हमारी बॉडी के लिए अच्छा होता है।
तो मैंने वो चीज़ अपनी मम्मी को बताई कि मम्मी आपने इसे छाना मत करो, बिना छाने से बनाओगे ना उसमें विटामिन होते हैं। तो मेरी मम्मी मुझे कहती कि अच्छा विटामिन चाहिए तो ऐसा कर, जो मैंने छान के रखा है ना तो उसको अकेले अलग से खा ले ताकि वो विटामिन तुझे मिल जाए। तो मतलब क्या है, अगर हम अशिक्षित हैं, हमें उसके बारे में नॉलेज नहीं है, तो हम उस चीज़ को एक मजाक के वे में ले लेते हैं, ठीक है। तो हमें पढ़ा लिखा होना चाहिए ताकि हम समझ सकें उन चीज़ों के कि किस तरह से हम जो है अपने आप को हेल्दी हो सकते हैं, हेल्थी बना सकते हैं। पारिवारिक खाद्य असुरक्षित तथा जागरूकता की कमी, ठीक है, हमें नहीं पता, हमारे अंदर जागरूकता की कमी है, हमें नहीं पता कौन सी चीज़ हमारे लिए फायदेमंद है और कौन सी नुकसानदेह। नेक्स्ट है स्वास्थ्य सेवाओं की अनुपलब्धता। सरकारी आंकड़ों के मुकाबले भारत में लगभग सत्रह सत्रह सौ मरीजों पर एक डॉक्टर उपलब्ध है। देखिए स्वास्थ्य की इतनी बुरी दशा है कि 1700 मरीज है, उसके ऊपर सिर्फ सिंगल एक डॉक्टर है जो उन सबको चेक करने के लिए है। मतलब 1700 बीमार होंगे तो उनके लिए सिर्फ एक डॉक्टर ही प्रोवाइड होता है, जबकि वैश्विक स्तर पे हजार मरीजों पर 1.5 डॉक्टर होते हैं, ठीक है, इतने ही इतने होते हैं पूरे वैश्विक स्तर पे। तो डॉक्टर की नीड ही क्यों है? अगर आप सारी चीज़ें ध्यान से रखेंगे, ध्यान से करेंगे, चीज़ें खाएंगे, प्रॉपर अपना हेल्थ का ध्यान रखेंगे, तो डॉक्टर की नीड ही नहीं है आपको, सब कुछ आप खुद ही मैनेज कर लेंगे, है ना। नेक्स्ट क्या है, कुपोषण का बड़ा कारण है लैंगिक असमानता भी है। भारतीय महिलाओं में निम्न सामाजिक स्तर के कारण उस उनके भोजन की मात्रा और गुणवत्ता में पुरुषों के भोजन की अपेक्षा कहीं अधिक अंतर होता है, ठीक है। हमें देखने को मिलता है लैंगिक असमानता की वजह से जो स्त्री और पुरुष है उन दोनों के भोजन में डिफरेंसेस देखने को मिलता है। जैसे कि आप एग्जांपल ले लीजिए, घरों में क्या होता है कि अगर घर में गर्ल और बॉय, दो गर्ल बॉय चाइल्ड हैं, तो पेरेंट्स या मॉम क्या करती है, सिर्फ जो ब्रदर है, उसका जो भाई है बॉय, उसको मिल्क दिया जा रहा है, उसको ज़्यादा चीज़ें प्रोवाइड की जा रही है, उसको हर चीज़ में ज़्यादा और अच्छा चीज़ें दी जा रही है, तो क्या हुआ, और गर्ल जो है उसको नहीं दिया जा रहा, तो क्या है, ये हम लोग डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हैं यहाँ तक की, ठीक है। तो ये भी एक कारण होता है कुपोषण होने का। तो अगर बच्चे को सारी चीज़ें नहीं दी जाएंगी, प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा उसे, तो वो कुपोषित हो जाएगी। लड़कियों का कम उम्र में विवाह होना और जल्दी माँ बनना, ठीक है, ये भी इशू होता है कुपोषित होने का। अगर कोई लेट, कोई गर्ल है जो टीन एज में प्रेग्नेंट हो जाती है, तो क्या होता है, उससे ना उसको पोषक तत्व पूरी मात्रा मिलता है, ना ही जो उसका न्यू बॉर्न बेबी जो है उसको अच्छे तरीके से मिल पाता है। तो ये एक इशू है कि अगर आप प्रेग्नेंट हो जाती हैं टाइम से पहले, यानी कि टीन एज में ये प्रेग्नेंट हो जाती है, आप पूरे मेच्योर नहीं होती हैं, तो भी आपको कुपोषण होने का जो खतरा है वो बन सकता है। नेक्स्ट है स्वस्थ पेयजल की अनुपलब्धता तथा गंदगी भी कुपोषण का एक बहुत बड़ा कारण है कि अगर आप साफ पानी नहीं पी रहे हैं और गंदगी वाले स्थान में रह रहे हैं तो भी आपको कुपोषण हो सकता है, चाहे कितना भी अच्छा खाना खा लीजिए। अगर ज़्यादा अच्छा भी खाना खा लीजिए, पानी आप गंदा पी रहे हैं, बदबूदार पी रहे हैं, तो आप कुपोषित हो सकते हैं। गंदी जगहों में रह रहे हैं तो आप कुपोषित हो सकते हैं। तो आप इन, आपको इन सभी बातों का ध्यान रखना है ताकि आप कुपोषित ना हो सके, ठीक है, और आप एक हेल्दी पर्सन बने रहें।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मोहन सामान्य बीमा योजना में निवेश करना चाहता है। सामान्य बीमा योजना क्या है, उसके दो लाभ बताइए। ठीक है, मोहन है जो बीमा योजना स्टार्ट करना चाहता है अपनी, तो आप आप जो है मोहन को बताइए कि यार ये जो बीमा योजना है उसमें ये चीज़ होती है, ये लाभ है उसके, तो आप कैसे किसी को कन्विंस करेंगे कि वो बीमा योजना खोले। ठीक है, तो क्या क्या चीज़ें, क्या लाभ बताएंगे उसको आप उस चीज़ के। सामान्य बीमा योजना है क्या, पहले ये जान लेते हैं। जीवन योजना को, जीवन बीमा को छोड़कर अन्य बीमा सामान्य बीमा की तरह आते हैं। सामान्य बीमा में आगजनी, चोरी आदि के लिए संपत्ति का बीमा होता है। ठीक है, सामान्य बीमा क्या होता है कि आपको अगर कोई ऐसी आकस्मिक घटना घट गई तो उसके लिए वो आपको सेफ्टी प्रोवाइड करता है कि चोरी हो गई, आग लग गई, ये चीज़ें नेचुरली हो जाती हैं। तो उन चीज़ों के अगर ये चीज़ आपकी घटना घट जाती है, ऐसा कुछ हो जाता है आपके साथ, तो जो सामान्य बीमा में जो भी आपने इकट्ठा करके रखा है, जो भी चीज़ है, वो जो पूरी बीमा योजना कंपनी होती है वो आपकी हेल्प करती है उस सिचुएशन से ओवरकम होने में। व्यक्तिगत बीमा जैसे कि दुर्घटना और स्वास्थ्य बीमा और विविध देयता को कवर करने के लिए देयता बीमा शामिल है। अन्य कवर जैसे कि पेशेवरों के लिए भूल चूक बीमा, क्रेडिट इंश्योरेंस आदि भी इसके तहत ही करवाए जाते हैं। ठीक है, कोई भी दुर्घटना हो गई, स्वास्थ्य संबंधित हो गई, एक्सीडेंट हो गया, बीमारी हो गई, तो इन चीज़ों में जो बीमा योजनाएं होती है वो उनकी हेल्प करती है। अब लाभ क्या है, क्या लाभ है? आर्थिक संरक्षण, उनको आर्थिक रूप से संरक्षण प्रदान होता है कि अगर उनके पैसे ज़्यादा लग गए, कहीं कुछ प्रॉब्लम हो गई, तो उनको वो इकोनॉमिकली हेल्प करते हैं। ठीक है, तो इससे क्या होता है, पूरा तो नहीं लेकिन फिर भी कुछ तौर पे उनकी हेल्प हो जाती है। नेक्स्ट है विशेष परिस्थितियों में आर्थिक सुरक्षा, मतलब कोई ऐसी प्रॉब्लम हो गई, विशेष प्रॉब्लम जिसका हमें नहीं था अंदाजा कि ऐसा कुछ हो जाएगा, तो उस चीज़ों में भी वो हमारी हेल्प करते हैं। जैसे कि कोई बीमार हो गया, आपने देखा होगा कि जो जीवन बीमा करवाते हैं, अगर वो बीमार हो गए हैं तो अगर वो हॉस्पिटल में एडमिट है तो हॉस्पिटल का खर्चा भी वो लोग देंगे, और वो पर्सन का जो भी मंथली इनकम हो गया, अगर वो ज़्यादा लंबे टाइम तक बीमार है तो जो भी वहाँ काम कर रहा था जहाँ भी, उसकी मंथली इनकम जितनी भी वहाँ होगी, बीमा योजना वाली उसकी जो मंथली इनकम है वो भी उसे प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, तो मतलब कोई भी अगर कोई दिक्कत हो गई ऐसी तो वो लोग उसकी हेल्प करने के लिए होते हैं। और बचत की आदत, बचत की आदत डलती है कि आप जनरली क्या करते हैं, जब आप बीमा योजना होती है, ओपन हो जाती है, तो आपको टाइम टू टाइम एक टाइम होता है जिसके, जिस टाइम पे आपको कुछ ना कुछ पैसा जो है वहाँ जमा करना होता है। तो क्या होता है, आप बचत करना स्टार्ट कर देते हैं कि हाँ बचत करके रखो, ये पैसा हमें आगे जो है जीवन बीमा के लिए, जो भी हमने बीमा के लिए लगाया उसमें हमें वो देना है। तो हमारे अंदर एक बचत करने की जो अच्छी आदत है वो विकसित होने लग जाती है। व्यापार तथा मकान के लिए ऋण सुविधाएं, और अगर आपको व्यापार करना है या फिर कोई मकान लेना है, घर लेना है, तो उसके लिए ऋण सुविधाएं भी ये लोग आपको प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किशोरावस्था में हम उम्रों की मंडली महत्वपूर्ण क्यों हो जाती है, व्याख्या कीजिए। देखिए, हम सभी जानते हैं, आप सभी जो है टीन एज में हैं, तो क्या है जो टीन एज के स्टूडेंट्स होते हैं या बच्चे होते हैं वो अपने फ्रेंड सर्कल में रहना ज़्यादा पसंद करने लग जाते हैं इस एज में आके। क्यों ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो हमारे पेरेंट्स होते हैं घर में, उनका जो बिहेवियर होता है वो हमारे लिए ज़्यादा केयरिंग हो जाता है कभी-कभी, कई बार वो बिल्कुल निगलेक्ट कर देते हैं हमें। तो क्या होता है कि हम उनको अपनी जो पर्सनल बातें हैं वो उनसे शेयर नहीं कर पाते, क्योंकि क्या किशोरावस्था में जब भी हम इस एज में होते हैं, टीन एज में, तो बहुत सारे ऐसे चेंजेस होते हैं जो हमें, हमें लगता है कि हमें किसी को बताने चाहिए, हम चाहते हैं किसी को इस बारे में बताना, तो हम क्या करते हैं अपने फ्रेंड सर्कल में बताते हैं, क्योंकि हमें ऐसा लगता है कि हाँ वो भी सेम मेरी तरह ही है, वो भी बताता है कि मुझे भी ऐसी प्रॉब्लम है, तो हमें लगता है कि हम लोग जुड़े हुए हैं, मतलब सब कुछ जो चीज़ें हैं वो हमारे साथ सेम हो रही हैं। इसलिए वो उस टाइम पे अपने फ्रेंड सर्कल में रहना ज़्यादा पसंद करते हैं, उनसे अपनी चीज़ें शेयर करना ज़्यादा पसंद करते हैं, अपनी प्रॉब्लम बताना ज़्यादा प्रेफर करते हैं उस एज में वो। किशोरावस्था में मित्रों का महत्व अधिक, अधिक बढ़ जाता है क्योंकि किशोर अपना अधिकतर समय मित्रों के साथ बिताना अधिक पसंद करते हैं। किशोरों की भाषा, विचार, व्यवहार, सोच, पसंद नापसंद तथा कपड़ों तक का भी मित्रों पर प्रभाव देखने को मिलता है। किशोरों को अपने माता-पिता से अधिक अपने मित्रों पर अधिक विश्वास हो जाता है। वे ये सोचते हैं कि उनके माता-पिता उनकी परेशानी का परेशानी नहीं समझेंगे। ठीक है, किशोरावस्था में लगता है बच्चों को कि जो उनके पेरेंट्स हैं वो नहीं समझेंगे कि हमें क्या प्रॉब्लम है, जो हमारा फ्रेंड है वही हम समझ सकता है कि हमें क्या इशू है और वो वही रिसॉल्व कर सकता है उस चीज़ों को। और इस एज में क्या होता है, उनकी अलग-अलग जो चीज़ें हैं वो देखने को मिलती है कि उनकी एक स्लैंग भाषा हो जाती है कि इस भाषा में वो कोड वर्ड बनाना शुरू कर देते हैं। ठीक है, कि हमारी प्राइवेट डिस्कशन जो भी होता है, प्राइवेट बातों के लिए इस तरह की चीज़ें जो है वो देखने को मिलती हैं इस एज में। और किशोरावस्था में किशोरों के मित्रों में समूह कई प्रकार के होते हैं। अब आपने देखा है कि जो फ्रेंडशिप्स होती हैं अलग-अलग, वो अलग-अलग तरह की होती हैं टाइप्स में, कि किसी का दो लोगों का फ्रेंड, दो ग्रुप है कि हम दोनों बेस्ट फ्रेंड है तो दो दो का हो गया, किसी का चार का ग्रुप हो जाता है, किसी का तीन का हो जाता है, कोई वो होते हैं जो चाइल्डहुड फ्रेंड होते हैं जो बचपन से साथ है, जैसे लंगोटिया यार टाइप्स कहते हैं, तो उस तरह से होता है। तो देखिए कौन कौन से टाइप्स होते हैं अलग अलग फ्रेंडशिप के टीन एज में। पहला है हमारा लंगोटिया यार। कौन सा लंगोटिया यार? इन मित्रों की सोच विचार लगभग एक जैसी होती है। ठीक है, लंगोटिया यार मतलब एक तो वो बचपन से साथ है, लंगोटिया मतलब यार ये तो कि जो दोस्त लंगोटी पहनने से ही साथ हैं। ठीक है, ऐसे रिलेट किया जाता है कि वो बचपन से साथ है, उनके विचार सोच काफी मिलती जुलती होती है। और टोली, यह मित्रों का थोड़ा बड़ा समूह होता है। टोली जिसमें ज्यादा लोग होते हैं, चार से पांच लोग, पूरा एक ग्रुप होता है। आगे है गिरोह, यह समलिंगता का एक समूह होता है। गिरोह होता है जिसमें एक ही लिंग वाले लोग होते हैं, यानी कि लड़की है तो लड़की का ग्रुप है और लड़के हैं तो लड़कों का ग्रुप है सिर्फ।
आगे है नेक्स्ट क्वेश्चन, साधारण बुनाई क्या है समझाइए। साधारण बुनाई से बने हुए कोई भी दो कपड़े भी बताइए। मतलब साधारण जो सिंपल बुनाई होती है वो क्या होती है और उससे बने हुए दो कपड़े भी बताइए, उनके एग्जाम्पल भी दीजिए। साधारण बुनाई द्वारा ही अधिकतर कपड़ों को बुना जाता है। यह दोनों तरफ से बराबर, समतल व मजबूत होते हैं। इन्हें बुनने के लिए इसकी बुनाई के तानों को चटाई की तरह एक बार ऊपर से फिर एक बार नीचे से बुना जाता है, इसी कारण ये मजबूत होते हैं। ठीक है, सिंपल बुनाई में क्या होता है, एक बार ऊपर से एक बार नीचे से बुन दिया, बस सिंपल ही बुन जाता है ये लोग। ये और क्या होता है, ये मजबूत होते हैं जब इसे बनाया जाता है, क्योंकि ऊपर और नीचे दोनों साइड से बुन रहे हैं इसलिए ये मजबूत होता है। साधारण बुनाई द्वारा बने दो कपड़े, साधारण बुनाई से कौन कौन से कपड़े बुने हैं देखिए, पहला है सूती और सेकंड है पॉलिस्टर। ठीक है, ये दोनों कपड़े जो साधारण बुनाई से बुने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सुरक्षित मातृत्व से आप क्या समझते हैं? महिलाओं को सुरक्षित मातृत्व के लिए किन बातों का ध्यान में रखना चाहिए? ठीक है, सुरक्षित मातृत्व क्या होता है और जो लेडीज होती है, महिलाएं होती हैं, उन्हें किस बात का ध्यान रखना चाहिए जब वो सुरक्षित मातृत्व के अंदर आना चाहती हैं, तो कैसे करेंगी? सुरक्षित मातृत्व, सुरक्षित मातृत्व तब ही संभव है जब महिला गर्भावस्था के दौरान संतुलित व पोषण से भरपूर आहार का सेवन करे। ऐसा करने से प्रसव के समय कोई भी प्रॉब्लम या दिक्कत नहीं आती। ठीक है, सुरक्षित मातृत्व का मतलब है कि जब भी आप प्रेग्नेंट हुई हैं, जब भी एक न्यू बॉर्न बेबी आपके अंदर आ गया है, तो आपको कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिनका ख्याल रखना है। ठीक है, किस तरह से आप अपने आप को सुरक्षित रख सकती हैं, तो कैसे आपको जितने भी पौष्टिक आहार है वो उनका सेवन करना है, अच्छे से अच्छा खाना खाना है, सब कुछ चीज़ें करनी है ठीक तरीके से, डेली चेकअप कराना है। तो इससे क्या होगा, जो भी आपका प्रसव टाइम होगा यानी कि डिलीवरी टाइम होगा, उस टाइम पे आपको कोई भी इशू, कोई भी प्रॉब्लम नहीं फेस करना पड़ेगा। ठीक है, सब कुछ अच्छे से नॉर्मली हो जाएगा। सुरक्षित मातृत्व के लिए ध्यान रखने योग्य बातें। ठीक है, जब आप प्रेग्नेंट है, जब आप माँ बनने वाली हैं, तो आपको कौन-कौन सी बातें जो है आपको ध्यान रखनी है। गर्भधारण के समय कम से कम चार बार प्रशिक्षित स्वास्थ्य कार्य कार्यकर्ता से उनकी जांच करानी चाहिए। ठीक है, जब आप प्रेग्नेंट है तो आपको कम से कम चार बार ही चेकअप कराना चाहिए अपना कि सब कुछ ठीक है अंदर या नहीं, कोई इशू तो नहीं है, बच्चा कुछ बच्चा कुछ हरकत तो नहीं कर रहा, कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही, तो ये चीज़ आपको चेकअप करानी है। महिलाओं का अगर प्रसव नर्स या डॉक्टर से कराया जाता है तो 12 घंटे बाद या 6 हफ्ते बाद महिला की जांच करानी चाहिए। ठीक है, अगर आपने डिलीवरी करा दिया है, डिलीवरी हो गई है उसकी, उसके बाद भी आप चेकअप कराने कराएं 12 घंटे बाद या फिर 6 सप्ताह बाद। ठीक है, महिला को अगर गर्भ ठहराने का आदेश हो तो उसे जल्द स्वास्थ्य केंद्र या प्रसव के लिए प्रशिक्षण प्रशिक्षित लोगों की मदद लेनी चाहिए। ठीक है, अगर आपको गर्भ ठहराना है, मतलब कि जो आपका गर्भ में बेबी है उसको आपको रखना है, उसको आपको आगे बॉर्न करना है, तो उसके लिए आपको जल्द से जल्द डॉक्टर से मिलना चाहिए, उसके उससे डिस्कस करना चाहिए उस बारे में।
महिला को प्रसव से पहले ही संपूर्ण पोषक आहार खाना चाहिए, इससे लोह तत्व के पदार्थ का अधिक सेवन करना चाहिए, ठीक है। जब आप डिलीवरी करने जा रही हैं, डिलीवरी से पहले, ठीक है, या तो प्रेगनेंसी के जस्ट बाद ही, प्रेगनेंसी जब आपको पता है कि आप प्रेग्नेंट है तो आपको अच्छे से अच्छा खाना खाना है, लोह तत्व वाला, आयरन वाला, ताकि आपको जब आप डिलीवरी टाइम हो तो आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो आपको अपना बहुत ख्याल रखना है जब आप प्रेग्नेंट हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आहार में परिवर्तन करने से रोगी जल्दी स्वस्थ हो जाता है, इस प्रकार के आहार को क्या कहते हैं? आहार में परिवर्तन करते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? कि अगर कोई हम, आपने सुना है कि अगर हम क्या कहते हैं, डॉक्टर भी कहता है कि आप बीमार हो तो आप ये चीज़ें लीजिए, तो क्या अगर कोई भी बीमार व्यक्ति अपने खाने के रूटीन में चेंजेस लाता है तो किस तरह से उसे फ़ायदा होता है और वो कौन से ऐसे आहार होते हैं, क्या हम उन्हें बोलते हैं, और जब आप इस तरह के चेंजेस अपने आहार में करते हैं तो आप जब भी चेंज कर रहे हैं अपने खाने को तो आपको किन बातों का ध्यान रखना है, क्या-क्या चीज़ें हैं जिसको आपने ध्यान में रखना है जब आप अपना खाना चेंज कर रहे हैं। तो आहार में परिवर्तन से रोगी जल्दी ठीक हो जाता है, है ना। आपने सुना है अगर कोई इशू है, जैसे हम कहते हैं लूज मोशन हो गए तो दलिया खाओ, पतला चीज़ें खाओ, मुलायम चीज़ें खाओ, उसके बाद ठीक हो जाता है सब कुछ। तो वही चीज़ है, जब भी आपको कोई इशू होता है तो आपको उस आहार का, उस तरह से आहार का सेवन करना है ताकि आप जल्दी से जल्दी अपने स्वास्थ्य को वापस ला सकें, स्वस्थ हो सकें। उचित पोषक तत्व को उचित मात्रा में रोगी रोग के प्रकार के अनुसार आहार द्वारा उपलब्ध कराने में कराने से रोगी के उपचार में सहायता मिलती है, ठीक है। जो भी बीमारी है उसको आपको पौष्टिक तत्व देने हैं उस मात्रा में, जिस मात्रा में उसको ज़रूरत है, उसके रोग के अकॉर्डिंग, जो उसको प्रॉब्लम है, जो भी उसको बीमारी है। इस आहार को हम कहते हैं आहारीय चिकित्सा, ठीक है। क्या कहते हैं ये वर्ड आपको याद रखना है, आहारीय चिकित्सा। आप वर्ड से समझ जाएंगे कि आहारीय चिकित्सा मतलब खाने से संबंधित जो भी इलाज होते हैं, ठीक है, कि खाना खाइए तो ये चीज़ ठीक हो जाएगी आपकी, ये करिए तो ये अच्छा हो जाएगा। तो इस हिसाब से आहारीय चिकित्सा जब खाने से संबंधित हमको चिकित्सा दी जाती है। आहार से परिवर्तित करते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। जब आप खाना चेंज कर रहे हैं, जब बदल रहे हैं चीज़ें, तो आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है। क्या है पहला, तरल आहार। तरल आहार खाइए मतलब जो पानी वाला होता है, जैसे कि आपको कोई अतिसार हो गया, बुखार हो गया, इन चीज़ों में जैसे क्या करिए, पानी पीजिए सब्जी का और दूध का, दूध का पानी पी, दूध पीजिए, नींबू पानी पीजिए, ये चीज़ें लीजिए। नेक्स्ट है अर्ध तरल। अर्ध तरल मतलब जो ज़्यादा पानी नहीं होता लेकिन थोड़ा थोड़ा पानी होता है, जैसे कि दलिया हो गई पानी वाली, ठीक है, दाल हो गई, इस तरह का चीज़ें खाइए। नेक्स्ट है कोमल आहार। कोमल आहार मतलब मुलायम चीज़ें, जैसे कि केला, आलू, इन चीज़ों का सेवन कीजिए, ठीक, जिससे कि आपको जो इशू है वो रिसॉल्व हो जाए।
आहार परिवर्तन रोगी की पसंद नापसंद उसकी आर्थिक स्थिति तथा उपलब्धि साधनों के अनुसार ही करना चाहिए, ठीक है। अगर उसको, अगर वो चीज़ उसे नहीं पसंद है, उसे एलर्जी है उस चीज़ से, तो वो चीज़ें ना दीजिए उसे। जो उसका मन है, जिस हिसाब से वो अपने, अपने जो आहार है उसको ले सकता है, उस चीज़ को उसे दीजिए जो उसको अच्छा लगे। आहार परिवर्तन करते समय यह खास ध्यान रखें कि रोगी को ये ना लगे कि वह अन्य परिवार के व्यक्तियों से अलग है, ठीक है। उसे ऐसा फील ना कराएं कि वो अलग है, ये नहीं कि ये लो तुम्हारा खाना अलग बनाया हमने। अगर वो बीमार है तो घर के बाकी सदस्य भी वो खाना खा लो, क्या प्रॉब्लम है, है ना। एक दो दिन के बाद फिर वो भी ठीक हो जाएगा। और सबके साथ खाने में, सेम खाना खाने में अच्छा लगता है उसे भी, रोगी पर्सन को भी, उसे लगेगा सब कुछ सेम ही तो चल रहा है, है ना। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, रसोई घर के विभिन्न प्रकार के भीतरी बनावट के नाम लिखिए तथा उसे विस्तार समझाइए। मतलब रसोई घर जो होता है उसकी भीतरी बनावट कैसी होती है, रसोई घर कैसा होता है उसके बारे में बताना है। तो रसोई घर की भीतरी बनावट कैसी होती है? रसोई घर में प्रकाश, हवा तथा पानी उचित उचित प्रबंधन होना चाहिए, मतलब प्रकाश और हवा सब कुछ जाना चाहिए, वहां पे प्रॉपर होना चाहिए सारी चीजें। रसोई घर में दरवाजे और खिड़कियों पर जाली होनी चाहिए ताकि मच्छर मक्खी अंदर ना आ सके। अगर मच्छर मक्खी अंदर आ जाएंगे तो क्या होगा, आपका खाना जो है वो खराब हो जाएगा, ठीक है। वो उसमें कुछ भी बैठ जाती है मक्खी वगैरह, तो जालियां होनी चाहिए। रसोई घर को आयताकार बनाना चाहिए, ठीक है, आयत के आकार का वो होना चाहिए रसोई घर। उसकी दीवारों पर टाइल लगी होनी चाहिए ताकि रसोई घर में बेहतरी से सफाई हो सके, ठीक है। अगर अच्छी तरीके से अगर टाइल्स वगैरह लगी होंगी तो मिट्टी विट्टी ज़्यादा नहीं आएगी, तो वो क्या होगा, अच्छे तरीके से उसको साफ किया जा सकता है। खाने के धु खाने के धुएं को बर्तन निकालने के लिए पंखा होना चाहिए। मतलब खाना पकाते समय आपने देखा धुआं होता है तो लोग गैस फैन लगाते हैं, तो आपको क्या करना है, रसोई घर में वो गैस फैन लगाए ताकि जो धुआं है वो किचन में ना भर जाए। रसोई घर की भीतरी बनावट किस तरह की होती है, देखिए पहला होता है आई आकार का, ठीक है। आई आकार का मतलब ऐसे सीधा होता है, उस पर सारा काम हो रहा है लाइन से। और होता है एल, एल मतलब ऐसे वाला एल कि इस इस तरफ काम हो रहा है और इस तरफ काम हो रहा है, ठीक है, ऐसे वाला आपने देखा होगा टीवी शो में भी और घर में भी होता है। और नेक्स्ट होता है यू आकार का, ऐसे वाला होता है, ठीक है, जिसमें हम बीच में काम करते हैं ऐसे करके, है ना, बीच में पूरे में काम कर सकते हैं। और एक होता है आमने सामने वाले दो, कि एक इस तरफ बना हुआ है और एक इस तरफ बना है, दोनों तरफ काम हो रहे हैं, तो आमने सामने वाला हो गया। तो चार प्रकार की हो गई जो बनावट होती है रसोई की। ब्रांड लेवल क्या होता है और वितरणात्मक लेवल और सटीक हाँ जी, तो इतना हमने कर लिया आज की क्लास के लिए, ठीक है। और जो भी चीज़ें होती है, जो भी आपको डाउट होगा वो आप कमेंट में बता ही देंगे। और जितनी भी क्लासेस होती हैं ऑनलाइन, उनका उनका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगा, ठीक है। और इन क्वेश्चन को अच्छे से रिवाइज कीजिएगा, जो भी डाउट होगा आपका वो पूछ लीजिएगा, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जितनी भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनकी हमने ये पूरी सीरीज बनाई है, ठीक है, जो आपको हेल्प करेंगे आपके जो अपकमिंग एग्जाम है उसके लिए। Okay, thank you.